दोस्तों, अनजानी राहों पर वीर ही आगे बढ़ा करते हैं, कायर तो केवल वंचित राहों पर अपनी तलवार चमकाया करते हैं। ये कथन था नेपोलियन बोनापार्ट का। दोस्तों, उनका कहना था असंभव शब्द केवल मूर्खों के शब्दकोश में पाए जाते हैं। दोस्तों, तकलीफें तो हर किसी के ज़िंदगी में आते हैं, लेकिन उनमें से कुछ ऐसे लोग हैं जो उनसे हार मान लेते हैं, लेकिन हम में से कुछ ऐसे भी लोग हैं जो उनका डटकर मुकाबला करते हैं। दोस्तों, क्या मुश्किलों से हमें हार मान लेनी चाहिए? आइए आज इसी के बारे में हम लोग बात करेंगे फ्रांस के एक महान सम्राट नेपोलियन बोनापार्ट के बारे में। उनका स्टोरी सुनने के बाद आपके लाइफ में थोड़ा सा बदलाव जरूर आएगा। वे किन कांटों भरे रास्ते, मुश्किलों रास्ते को चुनते थे। उनका कहना था कि जोखिम भरे कार्य करने में जो मज़ा है वो सरल कामों को करने में मज़ा नहीं है। दोस्तों, एक समय की बात है कि उसे एक आल्प्स पर्वत को क्रॉस करके किसी युद्ध में जाना था। उनके सैनिक ने आल्प्स पर्वत के बारे में सुना था कि आल्प्स पर्वत बहुत ऊंचाई है, आज तक जो भी वहां जाने की कोशिश किया है जिंदा वापस लौटकर नहीं आया है। नेपोलियन बोनापार्ट को आज वही आल्प्स पर्वत को क्रॉस करके युद्ध में जाना था और उसी रास्ते पर चल रहे थे। अब जब उसी रास्ते पर चल रहे थे तो एक वृद्ध महिला मिली नेपोलियन बोनापार्ट को और बोली, बेटा तुम किस रास्ते से जा रहे हो? आगे आल्प्स पर्वत मिलेगा और उस आल्प्स पर्वत को जिसने भी क्रॉस करने की कोशिश की है आज तक कोई जिंदा वापस नहीं आया है। कृपया आप इस रास्ते से कम बैक हो जाएं, दूसरे रास्ते को चुनें। लेकिन नेपोलियन बोनापार्ट का कहना था कि जोखिम भरे कार्य करने में बहुत ही मज़ा है। वो अपने कीमती हीरो का हार भेंट देते हुए उस महिला से बोली, माँ, अगर यदि मैं इस पर्वत को क्रॉस करके और जिंदा वापस आता हूँ तो आप हर किसी को ज़रूर बताना कि नेपोलियन बोनापार्ट ने आल्प्स पर्वत को क्रॉस करके जिंदा वापस आया और उस हीरे का हार भेंट देते हुए जाने लगा। उसके बाद उस महिला ने बोली, ठीक है बेटा, मेरा आशीर्वाद भी तुम्हारे साथ है और मैं कामना करती हूँ कि तुम इस युद्ध को भी बहुत हंसते हंसते जीत जाओगे। और नेपोलियन बोनापार्ट अपने सैनिकों के साथ चलने लगा कि उनके सैनिक ने जाने से इनकार कर दिए कि मुझे नहीं जाना है इस युद्ध में, आल्प्स पर्वत हमसे नहीं पार हो पाएगा, नहीं क्रॉस कर पाएंगे। नेपोलियन बोनापार्ट ने सभी सैनिकों को इकट्ठा किया और सभी से पूछा, क्या आपने से हमारे कोई ऐसे सैनिक है जो कभी आल्प्स पर्वत को पहले देख चुके हों? सभी ने बोला, हम लोग तो कभी देखे नहीं हैं, बट सुने जरूर हैं कि आल्प्स पर्वत को जिसने भी पार करने की कोशिश की है वह जिंदा वापस नहीं लौट पाया है, बहुत ऊंचा पर्वत है। नेपोलियन बोनापार्ट बहुत चतुर थे। उन्होंने बोले, ठीक है, आप लोग अभी चलिए जब तक आल्पस पर्वत नहीं आ जाता है। जब आल्पस पर्वत आ जाएगा, उसके करीब हम लोग पहुंच जाएंगे तो मैं बता दूंगा आप लोगों से क्या आप लोगों को इसको क्रॉस करना है। अगर यदि आप लोग की इच्छा होगी क्रॉस करना तो हम लोग युद्ध में जाएंगे, अन्यथा आप लोग बोल दीजिएगा कि हम लोग क्रॉस नहीं कर पाएंगे तो हम लोग पुनः इसी रास्ते से वापस लौट आएंगे। और सभी सैनिक तैयार हो गए चलने के लिए। चलते चलते एक बहुत बड़ा पर्वत मिला। सैनिकों ने पूछे, क्या यही आल्पस पर्वत है? नेपोलियन बोनापार्ट ने बोला, ये तो एक छोटा और मामूली से पर्वत है, आल्पस पर्वत तो इससे आगे है और वह काफ़ी विशाल है, इससे करीब डेढ़ गुना ऊंचाई और है। सभी सैनिकों ने इस पर्वत को आसानी से पार कर लिए और इस पर्वत को पार करके आगे बहुत बड़ा मैदानी इलाके में पहुंचता है। और नेपोलियन बोनापार्ट से फिर सैनिकों ने पूछता है कि अब कितना दूर है आल्पस पर्वत? नेपोलियन बोनापार्ट ने हंसते हुए बोलता है, किस ने किस आल्पस पर्वत की बातें कर रहे हो तुम लोग? कहाँ है आल्पस पर्वत? आल्पस पर्वत को हम लोग ने कभी पार कर चुका है। अब तो हम लोग सीधा अटैक करेंगे, अब हम लोग को युद्ध में जाना है। अब सभी सैनिकों को बिलीव ही नहीं हो रहा था कि हम लोग इतना आसानी से हंसते हंसते और उस आल्पस पर्वत को पार कर लिए। और नतीजा ये निकला कि उस युद्ध को भी नेपोलियन बोनापार्ट ने यूं ही हंसते हंसते विजय प्राप्त कर लिया। दोस्तों, कहा जाता है यदि आप खुद से अपने आप से नहीं हार जाते हैं तो दुनिया की कोई भी सब शक्ति आपको नहीं हरा सकती है।